ये है Viltrox का 27 mm लेंस जो आता है 1.2 अपर्चर के साथ में, और इस लेंस में हमें अपर्चर कंट्रोल और जो है क्लिक बटन भी देखने को मिलता है। एंड इस लेंस की परफॉर्मेंस को आज हम डिटेल में टेस्ट करने वाले हैं सोनी के कैमरा के साथ में, एंड देखते हैं ओवरऑल ये जो लेंस है कैसे परफॉर्म करता है। इसके अलावा गाइस बात करें कि हमें इस लेंस के साथ में क्या-क्या मिलता है, तो आपको मिलेगा एक लेंस हुड, एक मिलेगी फ्रंट लेंस कैप, एक मिलेगी रियर लेंस कैप और मिलेगा आपको एक पाउच जिसमें आप जो इस लेंस को सेफली कहीं पे भी ले जा सकते हैं। तो सबसे पहले गाइज मैं आपको इस लेंस की डिज़ाइन के पर्सपेक्टिव से कुछ खास बातें बताना चाहूँगा, जिसमें सबसे पहली है अपर्चर कंट्रोल रिंग, यानी कि अगर आपको डेडिकेटेड जो है अपर्चर को लेंस से ही कंट्रोल करना है तो इस लेंस के ऊपर हमें जो है अपर्चर रिंग दे रखी है, जिसको आप जो है स्मूथली लेफ्ट या फिर राइट रोटेट करके अपर्चर कंट्रोल कर सकते हैं। आपको कैमरा मेन्यू से अपर्चर कंट्रोल करने की नीड नहीं पड़ेगी। इसके अलावा अगर आप प्रिसाइजली जो है अपर्चर को कंट्रोल करना चाहते हैं, स्टेप बाय स्टेप करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हमें क्लिक का बटन दे रखा है, जिसको आप जैसे ही ऑन करेंगे तो आपको जो है एक क्लिक की साउंड सुनाई देगी, जो आपको ऑडिबल इन्फॉर्मेशन ये देगी कि आप जो है कितने स्टॉप जो है अपर्चर चेंज कर चुके हैं। इसके अलावा गाइस इसके अंदर मैनुअल फोकस के लिए एक रिंग दे रखी है, एक ऑटो फोकस और मैनुअल फोकस में स्विच करने का बटन दे रखा है एंड एक बटन दे रखा है कस्टम कंट्रोल के लिए, जहां पे आप कोई भी जो है फंक्शन को असाइन कर सकते हैं मेन्यू में जाके, जो मैं आपको आगे भी दिखाऊंगा। लेकिन एज ऑफ now के लिए इस बटन को आप ये समझ सकते हैं कि आप जो है यहाँ पे बहुत सारे फंक्शंस को असाइन कर सकते हैं। तो ओवरऑल गाइस जो इस लेंस की बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी हाई है, मतलब अच्छी क्वालिटी का मेटल और प्लास्टिक को यहाँ पे यूज़ किया गया है। और गाइस आपको जो है इन हैंड एक्सपीरियंस भी काफ़ी जो है प्रीमियम यहाँ पे देखने को मिलता है। जब आप इस लेंस को इन हैंड यूज़ करेंगे, प्रैक्टिकली आप जो है इस लेंस से शूट करेंगे तो आपको जो है काफ़ी अच्छा प्रीमियम फील होने वाला है। इसके अलावा गाइस बात करें वेट की, तो वेट भी बहुत ज़्यादा नहीं है। हालांकि पूरी जो बॉडी है वो मेटल की है, लेकिन यहाँ पे जो वेट है उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है काफ़ी अच्छे से बैलेंस किया गया है, ताकि आप लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए शूट भी करते तो भी जो है इस लेंस के साथ आप कंफर्टेबल तरीके से जो है काम कर सकते हैं, चाहे आप वेडिंग शूट करें या फिर इवेंट शूट करें। अब गाइस जब हम इस लेंस के डिज़ाइन की बात कर रहे थे तो आपको याद होगा मैंने जो है वहाँ पे एक कस्टम बटन दिखाया था। अब बात करते हैं उसी बटन की। तो गाइस अगर आप इस कस्टम बटन पे जो है कोई भी फंक्शन को असाइन करना चाहते हैं, लेट्स से आप आईएसओ असाइन करना चाहते हैं या फिर आप कलर टेम्परेचर जो है असाइन करना चाहते हैं, तो इस कस्टम बटन को आप प्रेस करके जो है ऑन टू गो जो है आप उस फंक्शन को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो बटन है इसका मेन काम ये है कि आप जो है कोई भी जो है यहाँ पे फंक्शन को असाइन करके उस फंक्शन को यूज़ कर सकते हैं। अब फोकसिंग के पर्सपेक्टिव से गाइज मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बताना चाहूँगा कि इस लेंस का जो मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस है वो काफ़ी अच्छा है, यानी कि हम 0.28 मीटर पर जो है मिनिमम जो है फोकसिंग करवा सकते हैं। यानी कि अगर सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा पास हो तो भी जो है इस लेंस से हम जो है ईजिली शार्प फोकस करवा के काफ़ी बढ़िया बैकग्राउंड में shallow depth of field create करके जो है फोटोज़ या फिर वीडियोस को कैप्चर कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस लेंस की ड्यूरेबिलिटी की। तो गाइज ये जो लेंस है ना, इसका जो पूरा बॉडी स्ट्रक्चर है वो हमें डस्ट और स्प्लैश प्रूफ देखने को मिलता है, यानी कि थोड़ी बहुत पानी की छींटें आ भी जाए, थोड़ी बहुत जो है आप रेन में शूट कर भी ले, थोड़ी बहुत जो है बूंदाबांदी बारिश होती है उसमें जब आप शूट करेंगे तो कोई भी जो है इस लेंस को प्रॉब्लम नहीं होने वाली, ना ही इसके अंदर जो है डस्ट जाती है क्योंकि डस्ट प्रूफ है। इसके अलावा जो फ्रंट ग्लास एलिमेंट है वो गाइज हमें यहाँ पे वाटर प्रूफ कोटिंग के साथ में देखने को मिलता है, यानी कि यहाँ पे जो है पानी जो है वो जल्दी से टिकने नहीं वाला है। पानी की कोई भी बूंद जो है इस लेंस के फ्रंट ग्लास के ऊपर आती है तो वो जल्दी से जो है फॉल ऑफ हो जाएगी और फ्रंट ग्लास के ऊपर हमें जो है एंटी फॉइलिंग जो है कोटिंग भी देखने को मिलती है। एंड पता गाइज इस लेंस के अंदर इंटरनल फोकसिंग को और भी बढ़िया करने के लिए 15 एलिमेंट को 11 ग्रुप में जो है लगाया गया है, जिसकी वजह से जो सप्रेशन है ना वो काफ़ी अच्छा होता है क्रोमेटिक एबरेशन में, और जो डिस्टोर्शन कंट्रोल है वो भी जो है काफ़ी हद तक बढ़िया हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। ऑलराइट गाइज, अब बात करते हैं इस लेंस की परफॉर्मेंस की। तो सबसे पहले मैं लेता हूँ कुछ वीडियोस के सैंपल्स और देखते हैं वीडियो में फोकसिंग परफॉर्मेंस एंड ओवरऑल जो क्वालिटी हमें किस तरह की देखने को मिलती है।
सो गाइज, इन वीडियो शॉट्स को देखकर आप समझ सकते हैं कि ये जो लेंस है वीडियो में कैसी परफॉर्मेंस देता है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे फोकसिंग देखें तो किस तरह से ये लेंस फोकस करता है अगर सब्जेक्ट जो है हमारे फ्रेम में आता है, या फिर अगर सब्जेक्ट फ्रेम से बाहर जाता है तो किस तरह से फोकस काम करता है, उसकी ट्रांजिशन कैसी है, उसकी फोकस ब्रीदिंग कैसी है, वो सारी चीजें आप इस शॉट में देख सकते हैं। इसके अलावा वीडियो में कलर्स कैसे प्रोड्यूस होते हैं, शार्पनेस या फिर क्लैरिटी कैसी है, या फिर ओवरऑल किस तरह की क्वालिटी आती है, वो सभी चीजें आप इन वीडियो शॉट्स को देखकर समझ सकते हैं।
अब वीडियोस के बाद let's move to photos now. देखते हैं फोटोज में ये जो लेंस है कैसा परफॉर्म करता है, किस तरह की फोकल लेंथ और फोकसिंग परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलती है।
सो ये है कुछ फोटोज़ जो मैंने इस लेंस को यूज़ करके लिए हैं और मैंने इन सभी शॉट्स में अलग-अलग सब्जेक्ट को कैप्चर किया ताकि आप किस तरह से कलर्स प्रोड्यूस होते हैं और अलग-अलग लाइटिंग सिचुएशन में ये लेंस कैसे काम करता है, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, शार्पनेस, कलर की रिप्रोडक्शन, वो सारी चीज़ें आप जो हैं इन इमेजेस को देखकर चेक कर सकते हैं। फोकसिंग में नो डाउट काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस देता है। जब आप फोकसिंग करेंगे फोटोग्राफी में ऐसा आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन कलर्स या फिर बाकी सारी क्लैरिटी जो है वो अभी आपके सामने, आप इससे जो है जज कर सकते हैं। इनफैक्ट मैंने यहाँ पे ह्यूमन सब्जेक्ट यानी कि अपनी फोटोज भी जो है कैप्चर करिए, जिससे आपको आइडिया होगा किस तरह से स्किन टोन या फिर ओवरऑल जो है कलर्स स्किन के ये लेंस प्रोड्यूस करता है। और एज I said earlier, इस लेंस का मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस भी काफ़ी कम है, जिसकी वजह से आप और भी क्लोजअप शॉट ले पाते हैं। तो इस तरह से ये लेंस जो है परफॉर्म करता है। आप फोटोग्राफी में इस तरह का डेप्थ ऑफ फील्ड, ओवरऑल जो है फोटोज की क्वालिटी या फिर ओवरऑल जो है शूट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो मैंने अपर्चर यूज किया है वो है एफ वन पॉइंट टू, जो कि इस लेंस की सबसे खास बात है। तभी हमें यहाँ पे जितनी भी फोटोज हैं मोस्टली में आपको बैकग्राउंड ब्लर काफी अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि जो डेप्थ ऑफ फील्ड है वो बहुत ही अच्छी हमें यहाँ पे मिलती है 1.2 अपर्चर की मदद से। और ये इस लेंस की सबसे खास बात है। तो अगर आप इस लेंस को बाय करते हैं आप अच्छे खासे जो है पोर्ट्रेट शूट तो ले ही सकते हैं। इसके अलावा आप लो लाइट सिचुएशन में भी काफ़ी बढ़िया जो है फोटोज को कैप्चर कर सकते हैं एफ वन पॉइंट टू अपर्चर होने की वजह से। और फोटोज की क्वालिटी कितनी ज़्यादा डिटेल में आती है उसके लिए गाइज मैंने यहाँ पे जूम करके दिखाया। तो एज you can see अगर आप फोटोज को क्रॉप करते हैं या फिर जूम भी करते हैं तो भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी मेंटेन रहती है इस लेंस से शूट करने के बाद।
तो इस लेंस से फोटोज़ एंड वीडियोस के जो हमने सैम्पल्स लिए हैं उसको गाइस देखकर आपको ये तो आइडिया हो गया होगा कि कैसी क्वालिटी जो है ये लेंस प्रोड्यूस करता है। लेकिन यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है कि इस लेंस में हमें वाइड एफ वन पॉइंट टू जो है अपर्चर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से हम लो लाइट सिचुएशन में बहुत अच्छे जो है फ़ोटोज़ एंड वीडियोस को जो है कैप्चर कर सकते हैं। इसके अलावा जो बैकग्राउंड में ब्लर होता है, यानी कि जो डेप्थ इफेक्ट होता है, वो भी हमें जो है काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है, क्योंकि F1.2 होना लेंस में अपने आप में बहुत बड़ी बात है। यूजली हम f1.8 use करते हैं, जो कि स्टैंडर्ड प्राइम लेंस होते हैं, लेकिन ये जो है f1.2 के साथ में आता है, जिसकी वजह से ये जो है प्रो लेवल का जो है लेंस बन जाता है। एंड ओवरऑल जो हमें इसके अंदर परफॉर्मेंस देखने को मिलते हैं वो f1.2 के पर्सपेक्टिव से काफ़ी जो है बढ़िया देखने को मिलती है। तो गाइज़ अगर आपको 27 mm के आसपास की फोकल लेंथ लेनी हो तो आप जो है डेफिनेटली Viltrox का ये जो लेंस है चेकआउट कर सकते हैं। इसका बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड गाइज़ अगर आपको इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना बहुत ज़्यादा पसंद हो तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Stay tune until next video.